हमारे पास में प्रॉब्लम आई है instagram की। instagram के अंदर टेम्परेरी लॉक की प्रॉब्लम आ चुकी है, ये वाली अभी साइड में देखिए। और आपके पास में जिस जीमेल आईडी पे कंफर्मेशन कोड जा रहा है आपके पास में, या फिर आपके पास फ़ोन नंबर, दोनों में से कुछ भी नहीं है, तो इस आईडी को रिकवर कैसे करें, आज की वीडियो के अंदर वो प्रोसीजर हम आपको सिखाएंगे। और इसके अलावा आपकी और कोई प्रॉब्लम है और आप मेरे से बात करना चाहते हैं तो आप फेसबुक पर, instagram पर जाके मुझसे बात कर सकते हैं। इस चैनल का मकसद है आप सभी की प्रॉब्लम का सोल्यूशन करना। आपके पास में जीमेल आईडी भी नहीं है और आपके पास में फ़ोन नंबर भी नहीं है, तो आपकी आईडी को रिकवर कैसे करें, चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ये प्रॉब्लम किस रीज़न से आती है। ये वाली प्रॉब्लम instagram को ये लगता है कि किसी हैकर ने आपके पास में लिंक भेजा, फिशिंग लिंक, आपने उस पर ओके किया है। इसका मतलब क्या होता है कि किसी आप एप्लीकेशन का यूज करते हैं, जैसे कि स्टोरी डाउनलोड करने के लिए, उसमें आपको instagram की आईडी डाल के रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है और उसके बाद में वहाँ पे डाउनलोड करने की सुविधा दी जाती है। तो आप कहीं पे भी फॉलोअर बढ़ाने से रिलेटेड हो सकता है, या किसी साइट पे जाके आपने instagram की आईडी लॉगिन कर दी, या फिर एप्लीकेशन के अंदर, तो उस केस के अंदर instagram को ये लगता है कि आपकी आईडी कॉन्फ्रोमाइज़ की गई है, आपका पासवर्ड किसी थर्ड पार्टी के साथ में शेयर किया गया है। उस रीजन से instagram आपकी आईडी को लॉक कर देता है ताकि आपकी आईडी सेफ रहे। instagram को ये लगता है कि आपकी आईडी हैक की जा रही है, तो उसको सेफ रखने के लिए लॉक की जाती है। तो इसका सोल्यूशन क्या है, आप आईडी का पासवर्ड अगर रीसेट कर लेते हैं तो उससे ये लगता है instagram को कि ये आपकी ही आईडी है, आप इसके ओनर है, तो इसके बाद में आपका सोल्यूशन हो जाएगा। बट अभी दिक्कत क्या है कि काफ़ी सारे मेरे भाई और काफ़ी सारी मेरी बहनों की कि जब आईडी पासवर्ड को रीसेट करते हैं तो वहाँ पे आईडी, जीमेल आईडी और कुछ दिखाई देती है, तो पुरानी वाली दिखाई देती है, या फिर फ़ोन नंबर खो गया है, जीमेल आईडी भी नहीं है, तो इसका क्या सोल्यूशन है। अगर आपके पास में जीमेल आईडी और पासवर्ड है तो बहुत ही आसान तरीके से कंटिन्यू पे यहाँ पे ओके करोगे और उसके बाद में यहाँ पे आपकी जीमेल आईडी पे ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी डालोगे और आपका लॉगिन हो जाएगा। बहुत ही आसान तरीका है। बट अब ओटीपी आप नहीं डाल पा रहे क्योंकि आपके पास जीमेल आईडी भी नहीं है, फ़ोन नंबर भी नहीं है, तो आपको क्या करना है, आपके पास में जिस फ़ोन के अंदर instagram आईडी बनाई थी वो फ़ोन आपके पास में होना चाहिए। और उसके बाद में आगे का प्रोसेस मैं आपको मोबाइल पे करके दिखाता हूँ, आपको उसको फॉलो करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए गेट हेल्प लॉगिन, यहाँ पे ओके करना है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे यूज़र नेम आपको डालना है, ठीक है। मैंने अपना यूज़र नेम यहाँ पे डाल दिया है। इसके बाद में नेक्स्ट करना आपको। नेक्स्ट करने के बाद में यहाँ पे एक ईमेल डाल रखा है मैंने और एक टेक्स्ट एसएमएस के थ्रू मेरे पास में ओटीपी जाएगा, ठीक है। मेरे पास में ईमेल आईडी भी नहीं है और मोबाइल नंबर भी नहीं है, तो क्या करें। तो यहाँ पे देखिए नीड मोर हेल्प, यहाँ पे नीचे वाले ऑप्शन पे ओके करना है। अगर आप दूसरे फ़ोन के अंदर ट्राई करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन नेक्स्ट वाला ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ चुका है मेरे पास में, फ़ोन नंबर और ये दोनों मेरे पास में नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नीचे, सबसे नीचे देखिए ट्राई अनदर वे, यहाँ पे ओके करना है।
ओके करने के बाद में तो यहाँ पे देखिए दूसरे नंबर पे ऑप्शन दिया हुआ है कि मोबाइल नंबर और email ID, I don't have access, तो यहाँ पे ओके करना है आपको, ठीक है। ओके करने के बाद में नेक्स्ट पे करना है। नेक्स्ट पे करने के बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन और आ रहा है, आपका जो instagram अकाउंट है अगर आपके उसके अंदर फोटो है तो यस पे करना है, अदरवाइज नो पे करना है। मेरे फोटो है तो मैं यस कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट करना है। यहाँ पे आपको एक ईमेल आईडी डालनी है जो करंट में आपके पास में आपके फ़ोन के अंदर चल रही है, उस ईमेल आईडी पे आपका पासवर्ड दिया जाएगा। तो कैसे क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आईडी डालने के बाद में आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद में इंटर सिक्योरिटी कोड पूछ रहा है यहाँ पे, तो ये जो ईमेल आईडी मैंने डाली है इस पर एक मेल जाएगा, मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे देखिए एक OTP आएगा, ये OTP आपको क्या करना है वहाँ पे डालना है, यहाँ पे instagram में, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये डाल दिया है और नेक्स्ट कर देता हूँ अभी। तो सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पे साइड में यहाँ पे ऐसे यहाँ पे इस जगह पे आ जाओगे, यहाँ पे नेक्स्ट पे करना है और यहाँ पे इस तरह से आपका मोबाइल पकड़ना आपको, जैसे मैंने पकड़ रखा है, ठीक है। और उसके बाद में नेक्स्ट करना है और आपका मोबाइल इस तरह से आपको लेना है, ठीक है। यहाँ पे 3 स्टेप है। अभी यहाँ पे इस तरफ मेरा यहाँ पे राइट आया तो राइट इस तरह से करना है, ठीक है। ये करने के बाद में यहाँ पे निशान लग चुका है, अब इस तरफ आ गया, ठीक है। अब दोबारा से इस तरफ स्लोली टर्न करना है, नीचे दिया हुआ है और जो भी ऑप्शन दिया हुआ है इस तरफ ही करने हैं, ठीक है। अभी देखिए मेरा ये कंप्लीट हो चुका है। जैसे ये डायरेक्शन होते ना, जैसे कि इस तरफ हुआ, इस तरफ हुआ, ऊपर की तरफ हुआ, आराम आराम से करना है ताकि आपकी जो भी सेल्फी वेरिफिकेशन अच्छे से हो और आपका अकाउंट रिकवर होने के चांस हो। क्योंकि अगर आप अच्छे से सेल्फी वेरिफिकेशन नहीं करोगे तो आपका अकाउंट instagram वेरीफाई नहीं कर पाएगा और आपका जो अकाउंट है वापस नहीं आ पाएगा। अब सेल्फी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है, अब आपको सबमिट करना है। तो आपको सबमिट करना है और सबमिट जब करोगे तो आपके इंटरनेट पे डिपेंड करता है आपका इंटरनेट कितनी स्पीड पे है और अपलोड होने में टाइम लगेगा, आपको उसी पेज पे रुके रहना है। कंप्लीट होने के बाद में आपके पास में एक मेल आएगा कि इस तरह की मेल आएगी, आप साइड में देख लीजिएगा। और इसके बाद में एक मेल और आएगा, आपको वेट करना है 2 से 3 दिन का। कई बार क्या होता है उसी दिन आ जाता है, 2-3 घंटे के अंदर आ जाता है, कई बार 24 घंटे लग सकते हैं, कई बार ज़्यादा भी लग सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा 72 घंटे लगते हैं। 72 घंटे के अंदर अंदर आपके पास में इस तरह का एक मेल आएगा, ठीक है। उसके अंदर बताया जाएगा सेल्फी वेरिफिकेशन आपका कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपका सेल्फी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है तो आपका अकाउंट रिकवर हो जाएगा। वहां पे रीसेट करने का इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा, रीसेट पे ओके करोगे, वहां पे नया पासवर्ड डालने का ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद में यूजर नेम डालोगे और आपका पासवर्ड डालोगे, आपकी आईडी लॉगिन कर सकते हैं।
इस वीडियो को देखने के बाद में आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो चुका है।
तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना आपकी वीडियो से मैंने ये सीखा है और आपकी और कोई प्रॉब्लम रह गई है, आप मेरे साथ में डिस्कस करना चाहते हैं तो आप फेसबुक पे, instagram पे जाके मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। और आप वीडियो बना के पैसे कमाना चाहते हैं, आप सीखना चाहते हैं यूट्यूब पे वीडियो बना के कैसे पैसे कमाए जाते हैं, तो आप मेरे इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे जाके सीख सकते हैं। 1 to 1 में आपको कुछ भी समझ में नहीं आता तो आप मेरे से बात करके भी समझ सकते हैं, भाई मुझे ये समझ में नहीं आ रहा वीडियो बनाते टाइम पे, कैसे इसका सोल्यूशन करें, तो आप मेरे से डिस्कस कर सकते हैं 1 to 1। चलिए दोस्तों, हम मिलते हैं उस चैनल पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।